Hello Friends, Welcome back to my channel Friends, मा बनने का हैसास जिनकी का सबसे खुबसूरत है हसास होता है जब भी कोई नई मा बनने वाली होती है तो उनके दिल में बहुत सारे सपने होते हैं कि हम क्या करेंगे अपने बच्चे के लिए कैसे करेंगे क्या करें, क्या ना करें बहुत सारे questions आते हैं जब मैं expect कर रही थी, शिवाय होने वाला था उस टाइम पर मैं रात-रात को बहुत देर तक जाके यूट्यूब पर वीडियो देखा करती थी नेट पर search क्या करती थी कि बच्चे के लिए क्या लगेगा, कैसे करना है कैसे नहीं करना है तो आप लोग भी अगर expecting mother है जो मेरा वीडियो देख रही है तो आपके मन में भी बहुत सारे सवाल होते होंगे कि अगर हमें hospital जाना पड़ा अचानक से तो हमारे पास bag में क्या-क्या होने चाहिए आपके hospital bag में क्या-क्या होना चाहिए उसी के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ जिसके लिए मैंने आप लोगों के लिए एक list प्रिपेर करी है ये list मैंने अपने experience के साब से प्रिपेर करी है मतलब जो मैंने अपने लिए पैक किया था वही सारी चीज़े मैंने इसमें add करी है तो चले मैं आपको बताती हूँ कि आपको अपने बैग में हॉस्पिटल के बैग में क्या क्या चीज़े रखनी है मेरा suggestion है कि आप दो बैग रेडी करिए मतलब एक अपने बच्चे के लिए और एक आपके लिए तो इसे क्या हो जाएगा कि इसी हो जाएगा आपको अपका समान अअलग हो तो बहुत ईजी Remember तो बहुत ईजी लियाँ आप उसको एकसे कर पाए तो सबसे पहले Friends मदर की लिस्ट में पताना चाऊंगी कि आपको मदर की लिस्ट में मतलब आपकी लिस्ट मैं क्या क्या आपको रखना है nursing gown रखना है friends आपको nursing gown मतलब आप उस gown में बच्चे को अच्छे से feed करवा सकती है उसमें सामने तरफ button या zip दी हुए होती है जिसे कि आप easily अपने बच्चे को feed करवा सकती है तो जब भी आप hospital जाए तो अपने hospital bag में कम से कम ती nursing gown ज़रूर रखे वैसे T-shirt भी market में available हैं लेकिन T-shirt से अच्छे friends मैं gown prefer करूंगी क्योंकि gown जो होते हैं वह थोड़े से ढीले ढाले होते हैं तो बहुत comfortable होते हैं मेरा C-section हुआ था friend मैं मेरा C-serian delivery है तो मुझे gown में ही comfortable लगता था क्योंकि टांके बगरे लगे रहते हैं तो हम कमर पे कुछ पहन नहीं पाते हैं तो अगर आप T-shirt लेते हैं तो पैजामा वेर नहीं कर पाएंगे इसलिए कोशिश करें कि आप gown ही खरीदें अब दूसरा friends होगा आपका sleepers, moja, towel, napkin, rumal और सर पे बानने का कपड़ा अगर winter में आपकी delivery होने वाली है तो गरम कपड़े तो आपको रखने ही है और अगर normal भी delivery होती है तो भी आपको moja और सर पे बानने का कपड़ा तो जरूर रखना है क्योंकि ऐसा कहते हैं friends के जैसे आपको एक कपड़ा रखना चाहिए मेरे पास है एक सेकंड देखें इस टाइप का rumal है यह ऐसा आप रुमाल रख लीजे और इसको आपने देखा होगा कि इस तरीके से जो है जो नई मदर बनती वो बान के रखती है या फिर आप इस तरीके से भी बान सकते हैं अगर आप अगला मैं बताना चाहूंगी के टूथपेस, ब्रश, कॉम, मिरर, लिब बाम, क्रीम यह सारी चीज़े जो आपके लिए लगेगी वो आप रख लीजे साथ ही वेट वाइपस भी रखे अपने साथ में अगर आप चश्मे पहनते हैं तो चश्मे भी रख लीजे और सबसे चीज़े फ्रेंड्स पैड्स मतलब इसमें एक न्यू मॉम के पैड्स आते हैं यह एमजोन में अवैलेबल हो जाते हैं वो थोड़े से हैवी मतलब आप समझ जाएए वो बहुत इंपोर्टन होते हैं आपके लिए उसके बाद कुछ मदस होती है जो मसाज कराना पसंद करत और आपको अगर गरम पानी का सेख करने की जौरत पड़ती है तो उसके लिए गरम पानी की थैली आती है ऐसी एक इलेक्ट्रिक थैली भी आती है आप यह भी रख सकते हैं इसको नॉमली आप ऐसे यहां से चार्ज कर सकते हैं यह 2-3 मेट में एकदम चार्ज हो जाती है और यह सेख करने के लिए सिकाई करने के लिए बहुत अच्छी होती है तो यह भी आप रख लीजे अपने बैग में और फ्रेंट्स हां एक बैचित भी जरूर रखिए हो सकता है चादर ओने के लिए आपको मतलब हाईजीन परपस से हो सकता है होस्पिटल की कमफरटिबल ना लगे तो अपनी बैट्रीट जरूर रखिए और इसके बाद एक फ्रेश कपड़े रखिए मतलब जिसमें आप तयार होके वापस अपने बेबी को लेके अपने घर आएंगे उसके लिए मैंने एक फ्रॉक टाइब कर अधा जिसमें सामने से बटन बने हुए थे तो वह रखिए तो तब बी ऐसे कपड़े पहनिये जिससे कि आप अपने बेवी को ईजीवी फीट करा सके साथ ही एक दुपट्टा रखिए ताकि जब भी आप वीट करा है तो आप्ने को दुपट्टे से कवर कर सके वह कर सके और कि सारे पीपर जो आपकी फाईल इन महीनों में बनी होगी वो आपको इस बैग में जरूर रखनी है मतलब वो फाइल तो आप तयार करके ही रखिए जब भी जाने की जरूरत पढ़ती है तुरंत उस फाइल को अपने बैग में रख लीजे उसको बिलकुल भी मत भूलेगा अपना आईडी प्रूफ जरूर रख लीजे ये स अब भी चीज ये से बहुत बात करते हैं कि बेभी के लिए क्या-क्या तयार करना चाहिए तो देखे फ्रैंड्स बेभी के लिए कुछी चीजें मैंने तयार करी थी हू सारी में आपको भी दिखाूंगी लेकिन कपड़े हमारे में ।हले से नहीं लेके रखते थे क्योंकि पुराने कपड़े बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं पहन के यूज करके और चोटे बच्चों के कपड़े ज्यादा खराब भी नहीं हो रहते हैं कि वह जल्दी बढ़े होते हैं तो उन्हीं कपड़ों को जो हम लोगों अच्छे से वाश करके डिटॉल में अच्छे आफ़ को नेपी घिली करते हैं तो आपको चैंज करने की ज़ड़त पड़ती हैं इसलिए कोशिश करिए कि जादा रखें। अब नेपी में भी बहुत साइ टापस आते हैं अपको बता देती हूं मैं जैसे कि ये देखिए तक इस टैप की नेपी की नेपी आती है.. इसमें कहूंगी कि ऐसी आप मत लीजेगा ऐसे समोसा डिजाइन की नैपी क्योंकि ये न मुझे लगता उतनी काम नहीं करती है इसमें भी अलग-अलग साइजेस आती है फ्रेंट्स बड़ी छोटी आप मीडियम साइज की ले सकते हैं एक फ्रेंट्स नए टाइप की नैपी ऐसी भी आती है इसमें बीच में ऐसे सॉप्ट सा कपड़ा डला हुआ रहता है तो ये भी काफी बच्चों को मतलब कमफटेबल लगती है और एक ऐसी भी आती है यहां से इस तरीके से खुल जाती है इसके अंदर ऐसे कपड़ा दिया रहता है ताकि अगर वो पॉटी करता है या को ये नापी बताई ना इसी टाइप के डाइपर आते हैं जिसमें सामने से ऐसे चिपकाने वाले होते हैं तो वो आप जरूर रखे बच्चों के लिए तकि स्टार्टिंग में बच्चों को आपको डॉक्टर के विजिट करनी पड़ सकती है वेक्सिंग के लिए या किसी बारिश का मौसम था तो जल्दी सी नैपी सूपती नहीं है इसलिए ज्यादा रखेंगे तो आपको कमफर्टेबल रहे हैं सेकेंड है बेबी के लिए कपड़े तो कपड़े तो फ्रेंट उसी दिन जाके मेरे हजबन बहुत साइक कपड़े लेकर तो कॉटन के और जो सामने से बटन वाले आते हैं कपड़े यही पहनाई है क्योंकि वह आप उपर से अगर बच्चों को पहनाने वाले लेंगे तो बच्चों बच्चे इतने नाजुक होते हैं स्टार्टिंग में कि वह कमफर्टेबल नहीं लगते हैं तो सामने से बटन वाले ही लीजे साथ म अगर समर में भी हो रही हैं तो बच्चे को कैप पहनाना है तो उसके लिए कॉटन के कैप मिलते हैं मार्केट में वो आप जरूर लीजे जो मैंने आपको मोजे बताया है फ्रेंड्स वो कुछ इस टाइप के रहते हैं मतलब इसमें नॉर्मली ऐसे हाथ बच्चों के डाल दीजे तो यह बहुत ही क्योंकि चोटे बच्चे जोते हैं उनके नाखुन जैसे ही उनका बड़त होता है फिर विनके नाखुन काफी लगा लें इसलिए आपको इस टाइप के मोजे उनके हाथ और पैर दोनों में पहनाने हैं कुछ रुमाल साथ में ही क्योंकि बच्चे को जब आप फीट कराते हैं उसके बाद उनको ड़कार लिवाना जरूरी होता है तो रुमाल की जरूरत आपको जरूर पड़ेगी आप आपको एक ड्राइशी ट्रकनी पड़ती है उसमें आप बच्चे को रखेंगे तो जैसे यह मेरी मर्दाइनलों ने बनाई थी कुछ इस तरीके की शीट साब बना सकते हैं ऐसी आप किसी के पास बनवा भी सकते हैं आजकल इसी बना के भी लोग दे देते हैं देखिए कई बना कि यह देखिए यह भी एकदम रेडिमेट जैसे बहुत है सुंदर सुंदर मेरी मादाइनलों ने यह बनाई थी और मेरी मम्मी ने भी इस ट्रैप की रेडी करी थी जो मेरी मम्मी ने काफी एक स्मार्ट आइडिया लगाया था जैसे अगर आप खुद से बनाना चाहत तो ऐसी ड्राइशीट आप बना सकते हैं साथ ही फ्रेंश द्राइशीट के नीचे रखने के लिए ऐसे प्लास्टेक्स में मिलते हैं मार्कित में वह आप ले सकते हैं ताकि जो मेन बैड है वो गिला ना हो इसके बाद प्रेंश आपको लगेगा एक गरम कंबल तो कंबल फ चीज़ फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूं वो है ये बच्चे का बेड ये देखिए इसमें ऐसे जिप दिया हुआ है इसमें भी दो साइज़ आती है फ्रेंड्स ही मैंने छोटी साइज ली हुई है और शिवाय पहले दिन से ही इसमें सोता था बहुत ह बच्चे को इसमें रखके आप जिप बंद कर दीजे इवन यहां से भी ये बंद हो जाती है देखिए तो इसमें बच्चा अराम से फ्रेंड्स सो जाता है उनको काफी कोजी फीलिंग आती है देखिए मुझा याद है ये मैंने पहले से मंगवा लिया था मतलब ये मैंने दिलेवरी के पहले ही मैंने इसको मंगवा लिया था तो जब भी आया था ना फ्रेंड्स सो इतनी खुशी होई थी इसको देखके मैं ऐसे ही टॉय रखके ऐसे मतलब वह फील ले रही थी कि मेरा बच्चा होगा तो कैसा होगा क्या होगा तो आप भी ऐसी फील ज़रू देखे इसमें ऐसे जिप ऐसे नेट लगी होती है इसमें जिप लगी रहती है ताकि आप बच्चे को ऐसे सुला सकते हैं अगर आपके डिलेवरी ऐसी कहीं जगा होती है जहां पर हो सकता है मच्छर की प्राबलम हो तो आप आल आउट वगर तो लगाएंगे ही लेकिन बच बच्चों को जो है अच्छे से डॉक्टर बोलते हैं कि बान के रखे तो जादा बेटर है तो इस तरीके से यह बैट शीट है बस आपको इसमें ख्याल रखना है कि इसके कॉर्णर सापको स्टिच कर वा लेना है क्योंकि जब आप काटेंगे तो इसके चुटे चुटे धा है आप ले सकते हैं ऐसा ऐसे कम से कम दो टावल आपको जरूर रखने है अगला जो है बच्चे के लिए तक्या तो बैट के साथ में यह तक्या ना इसके अंदर राई भरी हुई है यह मेरी ममी ने बनाया था ऐसा मानते हैं बड़े ऐसा बुलते हैं कि अगर बच्चों के आप सुलाएंगे ना तो उनका जो सर होता है वह अच्छ से गोल हो जाता है तो देखे सिंपल सा है इसके अंदर में राई भरी हुई है तो राई का तक्या यह अगर आप राई का तक्या नहीं भी रखना चाहते तो नॉर्मल इस टाइप के पिलो आते हैं बच्चों के अगर सीजेरियन डिलेवरी होती है तो एक दो दिन बाद ही माँ फीट करवा सकती है तो आप जो भी फॉर्मुला मिल्क लेते हैं उसका प्लीज छोटा डब्बाई पहले लीजिए हम लोगों ने क्या मिस्टेक की थी कि हम लोगों ने बड़े बड़े ले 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 ल चीजे करें पहले चोटे पैकेट सी लीजे हर चीज हर बचो को सूट नहीं करती है तो यह मेरी स्पेशल टिप है फ्रेंड मेरे एक्स्पीरियेंस से कि बच्छों के लिए पहले छोटी चोटी चीज़े लीजे अगर उनको सूट करता है उसके बाद आप उनके लिए Packets या बड़े डबे ले सकते हैं तो friends, ये list यहीं तक थी बच्चों के लिए सारी चीजे मैं आपको बता दी है Mother के लिए भी बता दी है दो backpack करिए क्या क्या चीजे हैं सारी मैं description box में भी दे रही हूँ आप उसमें भी देख लीजे अगर और कोई चीज़े आपको add करना है तो आप भी कर सकते हैं इसमें add friends वैसे मैंने कोशिश करी है कि मेरे experience से मैंने इतनी चीज़े ली थी वो सारी मैंने आपको बता दी है और friends बहुत अच्छा time आने वाला है आपका बेबी आने वाला है तो यह सारी तयारिया शुरू से आप कर लेंगे ना तो उसके बाद आप अपने बच्चे के साथ enjoy कर पाएंगे क्योंकि hospital में last moment पर अगर आपको जाना पड़ जाए तो यह सारी packing में जो है आप irritate हो सकते हैं इसलिए कोशिश करिए कि जैसे ही आपका भी आठवा मैना लगता है आप तूरंत यह सारी packing करके एक तरफ रख दीजे जो चीज़े ऐसा लगता है जैसे गरम पानी की bottle हो करे व लेकिन जो चीज़े कपड़े वगरे यह सब पहले सही पैक करके रख लीजे friends अपना तो आई हो फ्रेंड से वीडियो आप लोगों के लिए useful रहेगी पसंद आई होगी और एक चीज़ में आपको और बताऊं आप लोग भी शायद रखते होंगे यह मेरी मेरी है इसलिए म आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूं यह देखें यह मैंने अपने कमरे में लगाया था यह पोस्टर तो अगर आप भी एक्सपेक्टिंग मदर है तो एक सुन्दर सा प्यारा से सा क्यूट सा बेबी अपने घर पे अपने रूम पर लगा के रखे जब भी आप इसको करते हैं कि कब हम मा बनेंगे कब हमारा बच्चा होगा मतलब हम हमीशा सपने में खोए रहते हैं हमारा बच्चा कैसे होगा कैसा दिखेगा क्या होगा मतलब यह सब चीजे जो हैना मैं समझ सकती हूं कि बहुत excitement वाली है तो आप लोगों का बहुत अच्छा time आने वाला है भी expecting mother है आपको बहुत प्यारा सा बेबी दुनिया में आने वाला है तो बहुत अच्छी से उनके लिए तयारी करिए happy रहिए और जितना जादा से जादा हो सक कि अपना ध्यान रखिए friends तो चले इस वीडियो को यहीं खतम करती हूं friends अगर यह वीडियो आप लोगों को प